हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी Panha Machali Ki Recipe. पन्हा मछली एक ऐसी मछली है जिसमें ज़्यादा कांटे नहीं होते हैं, बस एक ही कांटा होता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने 500 ग्राम पन्हा मछली ली है, इसे अच्छे से साफ़ करके धुल लिया है। किसी दरदरे पत्थर पे इसके इसको जो है या फर्श पे रगड़ के इसको जो है साफ़ करना रहता है और बहुत ही अच्छे से इसकी साफ़ सफाई कर ली है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, इसे बनाने के लिए हमने तीन चार प्याज लिए हैं और अदरक लिया है, दो जो है टमाटर लिया है, हरी मिर्च लिया है और हरी धनिया ली है बहुत सारी और जो है लहसुन बहुत सारा छील लिया है। मसाले लिए हैं मैंने गरम मसाला, दालचीनी का टुकड़ा, जावित्री छबीला और स्टार मसाला, लौंग और तेज़पत्ता और जीरा लिया है। तो इन मसालों को हम पीस लेंगे। उससे पहले देखिए यहाँ पे हम मछली में थोड़ा सा हल्दी मिलाएंगे और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा साथ में नमक मिला देते हैं ताकि ये अंदर से जो है खाने का इसका टेस्ट बढ़ जाए। तो इसको जो है हम अच्छे से मिला देंगे सारी चीज़ों को। तो दोस्तों सारी चीज़ों को मिलाने के बाद अब आप इसे फ्राई कर सकते हैं या ऐसे ही ये जो है हम दस पंद्रह मिनट के लिए रख के इसको बना सकते हैं, ऐसे ही बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए दोस्तों पहले हम प्याज को जो है काट लेते हैं। तो यहाँ इस तरह हम काट ले रहे हैं इस प्याज को। तो देखिए दोस्तों सारे प्याज को जो है हमने काट लिया है। चलिए टमाटर को भी काट लेते हैं। तो यहाँ पे टमाटर थोड़ा सा हम बड़े साइज़ में काटेंगे क्योंकि इन इनका जो है हमें पेस्ट बनाना है, तो इसलिए ज़्यादा इसको हम बारीक नहीं करेंगे, ऐसे ही बड़ा बड़ा इसको काट लेंगे। अब अब जो भी चीज़ें हैं उनको भी ऐसे हम थोड़ा काट लेंगे। तो देखिए दोस्तों हरी मिर्च को भी हम थोड़ा ऐसे एक दो तीन भाग कर देंगे इसमें। अगर हमारी वीडियो पर अगर नए हो दोस्तों तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरा सपोर्ट कीजिएगा। तो यहाँ पे हमने अदरक को भी ऐसे काट लिया है और जो लहसुन है इसको भी हम काटेंगे नहीं और इसको ऐसे ही हम जो है रख लेंगे। तो चलिए दोस्तों अब ले लेते हैं मिक्सर जार और इसमें जो है सारी चीज़ें डाल देते हैं, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और जो है कि टमाटर, सारी चीज़ें जो है इसमें डाल देते हैं और अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेते हैं। तो देखिए हमने डाल दिया है, ये देखिए पेस्ट जो है हमारा तैयार हो चुका है। तो चलिए दोस्तों अब देखिए हमने मसाले भी पीस लिए हैं, ये देखिए। तो आइए अब हम बनाने की तैयारी करते हैं। तो गैस पे हमने कढ़ाई रख दी है और गैस भी ऑन कर दिया है। अब इसमें डालेंगे सरसों का तेल। सरसों के तेल में काफ़ी टेस्टी मछली बनती है। तो तेल हमारा गर्म हो चुका है तो हमने डाल दिया जीरा, दालचीनी का टुकड़ा, तेज़ पत्ता और चलिए अब डाल देते हैं इसमें जो है प्याज जो हमने काट रखी थी। तो देखिए दोस्तों सारी प्याज को हमने डाल दिया है। देखने में कितना ज़्यादा प्याज लगती है, लेकिन जब ये पकती है तो बहुत ही कम हो जाती है धीरे धीरे करके। तो इसको हम जो है हल्का सुनहरा कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों प्याज जो है हमारी सुनहरी हो चुकी हैं अच्छे से। अब इसमें हम जो पेस्ट बना रखे हैं उसको डाल देंगे।
इस तरह बनाने से दोस्तों काफ़ी टेस्टी मछली बनती है। मछली तो सब अपने अपने तरीके से बनाते हैं, यहाँ दोस्तों हम अपने तरीके से बना रहे हैं। तो देखिए ये भी जो है अच्छे से पक के देखिए गोल्डन सुनहरा हो गया है, ये देखिए। और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। अभी हमने मसाले नहीं डाले लेकिन फिर भी लग रहा है मसाले पड़ चुके हैं। तो देखिए दोस्तों जो भी हमने मसाले पीसे थे सिलबट्टे पे उसको भी हम डाल देंगे। और यहाँ पे हमने ज़्यादा मसाले नहीं पीसे हैं। अब जो भी मसाले डालना है अब हम इसमें डाल देंगे। डालेंगे हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर यहाँ पे हम दो चम्मच डाल रहे हैं। और थोड़ा सा डाल देंगे दोस्तों कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पे जो है लाल मिर्च, क्योंकि हरी मिर्च भी हमने डाल रखी है, ज़्यादा तीखा में नहीं बनाना है। थोड़ा सा यहाँ पे हम डाल रहे हैं मीट मसाला, इससे काफ़ी अच्छा स्वाद आता है। मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डाल के हमने डाल दिया है इसमें। अब इसको हम ऐसे चला देंगे, मिला देंगे और मसाले को जो है दोस्तों हम पका लेंगे अच्छे से। मसाला जब हमारा अच्छे से पका रहता है तो जो है किसी भी चीज़ का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। तो इसको हम दो मिनट ढक के पका लेते हैं। इस मछली को दोस्तों बच्चे भी आसानी से खा सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। ये देखिए मसाला जो है हमारा अच्छे से पक गया है और इसमें तेल भी देखिए ऊपर आने लगा है। आ, मसाला जो है तेल जो है मसाले को छोड़ दिए है। ये देखिए इसका मतलब जो है मसाला हमारा जो है अच्छे से पक चुका है और देखिए इसका कलर भी अच्छे से आ गया है। तो दोस्तों इसमें अब हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। तो यहाँ पे दोस्तों हमने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों मसाला जो है हमारा अच्छे से पक चुका है। तो जो हमने मछली को यहाँ पे नमक, हल्दी और मिर्च लगा के रखी थी दस मिनट के लिए, अब उसको इसमें डाल देंगे। और जो है मसाले के साथ मछली को जो है अच्छे से हम पका लेंगे। तो ज़्यादा इसको हम इधर उधर से नहीं चलाएंगे, बहुत ही सावधानी से इसे चला के पकाना है, नहीं तो मछली कट जाती है, क्योंकि मछली जो है भाप में ही पक जाती है, ज़्यादा इसे पकाने में टाइम नहीं लगता है। तो इसको दोस्तों थोड़ी देर हम इसको एक एक दो मिनट के लिए ऐसे हम ढक के एक मिनट के लिए इसको हमने देखिए पका लिया है मसाले के साथ और बहुत ही अच्छे से मसाले के साथ पक गई हैं। और मछली दोस्तों देखिए ये अभी हम इसको इधर उधर ज़्यादा चलाएंगे ना तो ये भरता हो जाएंगी और इसको इसकी जो है पीस ही ख़राब हो जाएंगी, तो इसलिए ज़्यादा हम इसको नहीं चलाएंगे। ये देखिए मसाले के साथ जो है मछली हमारी अच्छे से पक गई है। तो अब इसमें दोस्तों हम ग्रेवी के अनुसार पानी भी डालेंगे। तो आप जितना गाढ़ी या पतली ग्रेवी चाहते हो उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमने पानी डाल दिया है। ये देखिए अब इसको हम ढक के पाँच मिनट पका लेंगे, क्योंकि मछली हमारी पकी ही है और ज़्यादा इसके पकने में टाइम नहीं लगता है, इसलिए इसको हम पाँच मिनट तक ही पकाएंगे। और पाँच मिनट के बाद हम इसको देख लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों मछली हमारी जो है पक गई है। अब इसको थोड़ा सा ऐसे हम देख रहे हैं चला के कि कहीं हमारी मछली कटी तो नहीं है। फ़िलहाल जो मछली है ये कटी पिटी नहीं है। तो दोस्तों चलिए देखिए हमने गैस को भी बंद कर दिया है, इसको थोड़ा ढक देते हैं, फिर उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो आइए देख लेते हैं।
ये देखिए हमारी टेस्टी मछली बन के रेडी हो गई है। कलर देखिए कितना ही अच्छा आया है। और एक बार मेरे इस तरीके दोस्तों ट्राई करेंगे ना तो स्वाद ही नहीं भूल पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमने हरी धनिया को काट रखा था और उसको डाल देंगे। हरी धनिया डालने से बहुत ही अच्छा स्वाद और आ जाता है। तो इसको हम थोड़ा सा अच्छे से चला देंगे ऐसे धनिया डालने के बाद। तो ये देखिए ग्रेवी जो है हमारी इतनी पतली बनी है। आप इसे चावल की रोटी के साथ किसी के साथ भी खाएंगे, बहुत ही अच्छा स्वाद आएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों इसमें जो है पीस एक भी कटी पिटी नहीं है और देखिए वैसी की वैसी रखी हुई हैं पीस, देख सकते हैं ये देखिए। और बहुत सावधानी से इसे चला के हमने पका लिया है। तो देखा ना दोस्तों मछली बनाना कितना आसान है और बहुत ही कम समय में बन के रेडी हो जाती है। आप पन्हा मछली एक बार मेरे इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।